नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। Crash course पढ़ रहे हैं madhykalin bharat ka itihas का लेक्चर नंबर 20 है। सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी है। इतिहास को बहुत सरल शब्दों में मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। अगर आप अपना समय बचाना चाह रहे हैं तो ये वीडियो लेक्चर देखिए, उसके बाद इसके class notes ले लीजिए। SHRI education APP से इसके class notes ले लीजिए, बस रिवीजन करते रहिए, उसके बाद आपको दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में SHRI education APP का लिंक दिया हुआ है, ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ से स्टोर सेक्शन में जाएंगे, class notes आप ले लीजिए। वीडियो पढ़िए ये वाला, उसके बाद रिवीजन करिए नोट्स से, आपको बहुत अच्छा सब्जेक्ट ये क्लियर हो जाएगा। तो आज हम एक नए वंश की शुरुआत करने वाले हैं, विजयनगर साम्राज्य। लगभग लगभग 1336 ईस्वी से ये शुरू हुआ था और लगभग लगभग 1646 ईस्वी में समाप्त हुआ था। कहीं कहीं आपको सोलह सौ उनचास भी टाइम दिखा जाएगा, कहीं कहीं सोलह सौ बावन भी आ जाएगा। इसके लिए घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अलग अलग इतिहासकारों के द्वारा ये मतभेद हैं, तो जो विकीपीडिया पर दिया हुआ है ऑथेंटिक, वो मैंने यहाँ पर लिखा है। तो विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना है 1336 ईस्वी में दो भाइयों के द्वारा हुई थी, हरिहर और बुक्का। अभी हम डिटेल में पढ़ेंगे। इस विजयनगर साम्राज्य में कुल चार वंशों के बारे में आपको पढ़ना है। कितने वंशों के बारे में पढ़ना है? चार वंश आए थे। जैसे दिल्ली सल्तनत था, तो दिल्ली सल्तनत को दिल्ली सल्तनत क्यों कहा गया? क्योंकि वो ऐसा साम्राज्य था जिसमें उन शासकों ने अपनी राजधानी दिल्ली को बनाकर एक साम्राज्य स्थापित किया था, इसलिए उसे हमने दिल्ली सल्तनत कहा। वैसे ही विजयनगर साम्राज्य में जितने शासक आएंगे ये अपनी राजधानी को विजयनगर बनाएंगे। विजयनगर को आज की डेट में हम्पी कहा जाता है। क्या? हम्पी, हम्पी या विजयनगर। ये कहाँ पे है? कर्नाटक में है। कहाँ पे है ये? कर्नाटक में है। तो विजयनगर या हम्पी इनकी राजधानी थी। उस राजधानी को बनाकर जितना बड़ा साम्राज्य फैलाया था इन्होंने अधिकतम, ये मैप में मैंने आपको दिखाया है। ये जो मैप है ना, ये विजयनगर साम्राज्य का अधिकतम भाग है, या कहा जाए इसकी जब चरम सीमा पर पहुंच गया था तो उस समय का ये मैप है। शुरुआत में इतना बड़ा साम्राज्य थोड़ा था, शुरुआत में तो एक छोटे से स्थान से शुरुआत की गई थी। सारी कहानी मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल ये समझिए हम पढ़ने क्या वाले हैं। मैंने अभी आपको दिल्ली सल्तनत पढ़ाया। दिल्ली सल्तनत के बाद कई बच्चे कहते हैं, ऑफलाइन क्लासेस में भी कहते हैं कि सर मुग़ल वंश क्यों नहीं आपने पढ़ाया। दिल्ली वंश की शुरुआत आपको मालूम है 1206 ईस्वी से लेकर ये समाप्त हुआ था 1526 ईस्वी में, जब बाबर ने अटैक किया था। और मुग़ल वंश 1526 ईस्वी में शुरू हुआ था, आपको मालूम ही है। तो विजयनगर साम्राज्य तो 1336 ईस्वी में शुरू हो गया था, तो जब ये विजयनगर साम्राज्य दक्षिण भारत में शुरू हुआ था उस समय दिल्ली सल्तनत चल रहा था, इसीलिए दिल्ली सल्तनत को कंप्लीट करने के बाद हम दक्षिण में आ गए हैं और विजयनगर साम्राज्य पढ़ रहे हैं। ठीक है, जब दिल्ली सल्तनत चल रहा था तो दो मुख्य तौर पर स्वतंत्र साम्राज्य स्थापित हुए थे। दक्षिण में विजयनगर साम्राज्य था, कृष्णा नदी के दक्षिण में विजयनगर साम्राज्य, और कृष्णा नदी के उत्तर में यहाँ पर बहमनी साम्राज्य था। कौन सा साम्राज्य था? बहमनी साम्राज्य था। वो एक मुस्लिम साम्राज्य था, विजयनगर साम्राज्य एक हिंदू साम्राज्य था। ठीक है, तो कह सकते हैं एक तरीके से मध्यकालीन भारत के इतिहास में एक सबसे बड़ा हिंदू साम्राज्य कौन है? ये विजयनगर साम्राज्य कह सकते हैं एक तरीके से। अब ये देखिए, ये कृष्णा नदी है आपकी। कृष्णा नदी के दक्षिण में विजयनगर साम्राज्य फैला हुआ था, कृष्णा नदी के उत्तर में बहमनी साम्राज्य फैला हुआ था, और कृष्णा नदी की एक सहायक नदी है ये तुंगभद्रा नदी। कौन सी नदी है ये? तुंगभद्रा। तुंगभद्रा कृष्णा नदी की ही सहायक नदी है। कृष्णा और तुंगभद्रा के बीच का स्थान ये रायचूर दोआब कहलाता है। दो नदियों के बीच का स्थान दोआब कहलाता है, ये आप जानते ही हैं। तो इस दोआब का नाम है रायचूर। तो बहमनी और विजयनगर साम्राज्य के बीच में शुरू से लेकर लास्ट तक संघर्ष चलता रहा। उनके कई कारण थे। जो मुख्य कारण माना जाता है ये इस रायचूर दोआब को लेकर था। रायचूर दोआब वाला जो क्षेत्र बहुत ही उपजाऊ था, क्योंकि आप जानते हैं दो नदियों के बीच का जो स्थान होता है, जो दोआब वाला क्षेत्र है, बहुत उपजाऊ होता है। इसी प्रकार ये रायचूर दोआब बहुत ही उपजाऊ था। तो विजयनगर भी चाहेगा ये हमारा साम्राज्य में हो और बहमनी चाहेगा ये हमारे साम्राज्य में हो। कभी विजयनगर इसको जीत लेता था, कभी बहमनी इसको जीत लेता था। इन दोनों के बीच में संघर्ष बना रहा, कहने का भाव ये है। ठीक है, अब हमें देखना है कि विजयनगर साम्राज्य के अधीन टोटल कितने वंश आए। तो विजयनगर साम्राज्य में कुल चार वंश हमें पढ़ने हैं। संगम वंश पहला है, दूसरा सालू वंश, तीसरा तुल्लू वंश, चौथा आरवीडू वंश। पहला संगम वंश है, 1336 से लेकर 1485 ईस्वी तक इस वंश ने रूल किया। इस वंश के संस्थापक हरिहर और बुक्का थे। डिटेल में पढ़ेंगे, आज हम संगम वंश को ही डिटेल में पढ़ेंगे। इसके बाद अगले वीडियो में सालू वंश को पढ़ेंगे। हरिहर और बुक्का इस संगम वंश के संस्थापक माने जाते हैं। दो भाई थे ये, दोनों भाई थे। अब इनका इतिहास भी बताऊंगा, कहाँ से आए थे, कैसे इन्होंने विजयनगर की शुरुआत की। प्रौढ़देव इस वंश के आखिरी शासक थे। प्रौढ़देव से शासन छीन लिया गया इन्हीं के कमांडर के द्वारा, सालुव नरसिंह के द्वारा। तो सालुव नरसिंह ने एक नए वंश की शुरुआत की, सालुव वंश। 1485 ईस्वी से लेकर 1505 ईस्वी तक ये वंश चला। बहुत ही छोटा टाइम पीरियड है, आप देख पा रहे हैं।
इस वंश के जो अंतिम शासक थे इमाडी नरसिंह थे। उसके बाद तुल्लू वंश शुरू होता है, इसके संस्थापक वीर नरसिंह थे। इसके बाद इसी वंश के जो आखिरी जो शासक थे सदाशिव राय थे। उसके बाद आखिरी वंश आता है आरवीडु वंश, 1570 ईस्वी से लेकर 1646 ईस्वी तक इसका शासन रहता है। हालांकि कई जगह सोलह सौ उनचास या सोलह सौ बावन भी दिया गया है। इसकी स्थापना तिरुमल ने की थी और आखिरी जो शासक थे वो श्रीरंग तृतीय थे। कौन थे? श्रीरंग तृतीय। प्रथम, द्वितीय, तृतीय, आप समझ पा रहे हैं ना कि इस, इन, इसी नाम के दो और शासक इस वंश में आए होंगे, तभी नाम इनका तृतीय लगा हुआ है। तो इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अब हम शुरुआत करेंगे संगम वंश में। संगम वंश के संस्थापक है हरिहर बुक्का। सबसे पहले आप ये जान लीजिए विजयनगर साम्राज्य की शुरुआत कैसे हुई थी, ऐतिहासिक बैकग्राउंड क्या है, अर्थात हरिहर और बुक्का ने किस प्रकार से विजयनगर साम्राज्य की शुरुआत की थी, कहाँ से आए थे ये। इसे पढ़ने से पहले मैं उम्मीद कर रहा हूँ आपने खिलजी वंश भी पढ़ लिया होगा और तुगलक वंश भी पढ़ लिया होगा। पढ़ लिया है ना? तो अब बढ़िए आगे। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में तो आपने ज़रूर पढ़ा था। अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली सल्तनत का ऐसा पहला सुल्तान हुआ जिसने दक्षिण पर भी अपनी विजय हासिल कर ली थी। ये सब याद है कि नहीं? अलाउद्दीन खिलजी के उत्तर भारत के अभियान, दक्षिण भारत के अभियान सब याद होना चाहिए। हालांकि दक्षिण भारत में जो उसने अभियान किए थे उस क्षेत्र को इसने अपने साम्राज्य में नहीं मिलाया था, बल्कि वहाँ पर जीत हासिल करके वहाँ के शासकों को मजबूर कर दिया था कि वो हर वर्ष उन्हें टैक्स देंगे, दिल्ली को टैक्स देंगे। लेकिन जो यहाँ के शासन व्यवस्था है ना, ये साम्राज्य ये राजा खुद ही संभालेंगे, ये दिल्ली नहीं संभालेगा। ठीक है, तो एक तरीके से अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण भारत में विजय तो की थी, लेकिन अपने साम्राज्य में नहीं मिलाया था, बल्कि उन्हें मजबूर कर दिया था कि वो हर वर्ष टैक्स के रूप में कुछ धन भेजा करते थे दिल्ली को। मैं आपको बताता हूँ, अलाउद्दीन खिलजी के टाइम पीरियड पर अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण में मलिक काफूर को भेजा था। भेजा था कि नहीं भेजा था? मलिक काफूर ने वारंगल को जीत लिया था। सबसे पहले तो दक्षिण में देवगिरी को जीता था। देवगिरी में यादव वंश का शासक था, शासन था ना रामचंद्र। रामचंद्र जो कि यादव वंश के शासक थे, उनसे देवगिरी को छीन लिया गया। हालांकि बाद में ऐसी परिस्थितियां हुई कि देवगिरी को पूरी तरीके से अलाउद्दीन खिलजी ने अपने साम्राज्य में मिला लिया था। बार बार ये विद्रोह कर रहे थे। उसके बाद वारंगल, ये आप देख लें वारंगल, वारंगल अभियान किया। यहाँ पर काकतीय वंश के शासन चल रहा था। काकतीय वंश के जो शासक वहाँ पे थे प्रताप रुद्र थे, या रुद्र प्रताप उन्हें कहा जाता है। उनसे जीत हासिल की और उन्हें मजबूर कर दिया कि वो दिल्ली को टैक्स पे किया करेंगे हर वर्ष। हालांकि जो शासन व्यवस्था है वो जो है काकतीय के शासक प्रताप रुद्र खुद ही संभालेंगे। उसके बाद द्वार समुद्र कर्नाटक में एक जगह, कर्नाटक वाला जो क्षेत्र है वो होयसेल वंश के अधीन था। होयसेल वंश के जो राजा थे बल्लाल तृतीय, वीर बल्लाल तृतीय, तो इनको भी हरा दिया गया था, इनको भी मजबूर कर दिया था कि प्रतिवर्ष ये टैक्स दिया करेंगे दिल्ली को। और यहाँ पर आपको मालूम है यहाँ पर पांडे वंश का शासन था और उस समय वीर पांडे और सुंदर पांडे जो दो भाई थे, इनके बीच में लड़ाई झगड़ा चल रहा था उत्तराधिकार को लेकर। ये सब आपको याद आ गया होगा, ठीक है, इतना याद आ गया ना आपको। अब उसके बाद जब बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह ईस्वी में ये अलाउद्दीन खिलजी का टाइम पीरियड ख़त्म हो जाता है और आगे चलकर तेरह सौ बीस ईस्वी में जब खिलजी वंश पूरा समाप्त हो जाता है तो उसके बाद शुरुआत होती है गयासुद्दीन तुगलक की। उसके बाद तुगलक वंश की शुरुआत होती है और संस्थापक कौन है? गयासुद्दीन तुगलक। गयासुद्दीन तुगलक जब तेरह सौ बीस ईस्वी में गद्दी पर बैठता है तो उसे ये मैप में देख लीजिए, ये साम्राज्य मिला हुआ है। उसे संभालने के लिए ये मैप आप देख लीजिए, ये साम्राज्य मिला हुआ है। इतना साम्राज्य उसे मिला हुआ है दिल्ली का, जब गयासुद्दीन तुगलक गद्दी पर बैठता है। अब करता क्या है गयासुद्दीन तुगलक तेरह सौ तेईस ईस्वी में, कब? तेरह सौ तेईस ईस्वी में, तेरह सौ तेईस ईस्वी में अपने बेटे को दक्षिण की ओर भेजता है वो। और गयासुद्दीन तुगलक का बेटा कौन है? मोहम्मद बिन तुगलक ही है, जिसे जौना खां के आप नाम से जानते हैं। तो वो क्या करता है? काकतीय वंश को समाप्त कर देता है, काकतीय वंश को समाप्त कर देता है। प्रताप रुद्र वहाँ के शासक थे, तो उन्हें समाप्त कर देता है और काकतीय वंश को वो अपने अधीन कर लेता है। और वहीं पर थोड़ी दूर जाकर वो पांड्यों को भी, पांड्यों का जो उत्तरी भाग है, मेन मदुरई वाला जो क्षेत्र है तमिलनाडु में, वो भी अपने अधीन कर लेता है। ठीक है, वो भी अपने अधीन कर लेता है। यहीं पे आप रुक जाइए। ये कब हुआ है? तेरह सौ तेईस ईस्वी में। याद रखिए, जब जौना खां, जौना खां या मोहम्मद बिन तुगलक तेरह सौ तेईस ईस्वी में काकतीय वंश पर हमला करने के लिए आया, तो काकतीय वंश के ही अधीन दो भाई काम करते थे, सेना में दो भाई काम करते थे। कौन-कौन? हरिहर और बुक्का। हरिहर और बुक्का। जब काकतीय वंश को समाप्त करके दिल्ली सल्तनत के अधीन कर लिया गया, तो हरिहर और बुक्का दोनों भाग कर चले जाते हैं काम्पली वंश में। ये छोटा सा साम्राज्य आप देख लें मैप में, छोटा सा ग्रीन कलर का ये छोटा सा साम्राज्य, और कुछ ही वर्षों के लिए ये साम्राज्य आया था काम्पिल। ठीक है, काम्पिली, ये मैं लिख देता हूँ, काम्पिल या काम्पिली वंश है ये, काम्पिली वंश। तो काम्पिली वंश के यहाँ आ जाते हैं और वहाँ पे मंत्री बन जाते हैं। कौन? हरिहर और बुक्का।
हरिहर और बुक्का। ये आप मैप में देखिए 1323 में क्या हो गया। 1323 में काकतीय और पांड्यों पर कब्जा कर लिया गया। तो ये मैप में आप देख रहे हैं, यहाँ पे काकतीय वंश समाप्त हो गया। पांड्यों का ये जो उत्तरी वाला मुख्य भाग था, मदुरई वाला, वो भी दिल्ली के अधीन हो गया। लेकिन होयसेल पर अपना वो कुछ नहीं कर पाए। दिल्ली का जो गयासुद्दीन तुगलक का पुत्र था मोहम्मद बिन तुगलक, वो होयसेल वंश को नहीं छू पाया। होयसेल वंश ने विरोध किया और होयसेल वंश का कुछ नहीं बिगाड़ पाया। ये कहानी आपको पता ही है। और यहाँ पे काम्पिल वंश है, काम्पिल वंश छोटा सा है और यहाँ पर हरिहर और बुक्का भागकर आ गए हैं। इतना कहानी आपको मालूम है, ठीक है। अब पन तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में, कब? तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में गयासुद्दीन तुगलक के बाद अब शासन आ जाता है मोहम्मद बिन तुगलक का, क्योंकि गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो गई। दिल्ली के पास कुछ दूरी पर अफगानपुरी एक जगह है, वहाँ पर एक लकड़ी का महल बनवाया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। उसी में दबने के कारण गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो जाती है। अब सुल्तान बन जाता है मोहम्मद बिन तुगलक। अब सुल्तान बन जाता है मोहम्मद बिन तुगलक। तो यहाँ पर होयसेल वंश को छोड़कर बाकी पूरा दक्षिण का लगभग हिस्सा मोहम्मद बिन तुगलक के अधीन हो ही चुका था। और काम्पिल, यहाँ पे काम्पिल एक जगह है, काम्पिल वंश जो है, काम्पिल वंश, काम्पिली वंश में एक मंत्री हुआ करते थे दो भाई, हरिहर और बुक्का। ये सब आपको कहानी अभी तक पता ही है। और काम्पिल वंश ने, काम्पली जो साम्राज्य था, उसने एक मुस्लिम शासक को, एक मुस्लिम शासक को शरण दे दी और वो मुस्लिम शासक मोहम्मद बिन तुगलक का दुश्मन था। वो मुस्लिम शासक मोहम्मद बिन तुगलक का दुश्मन था। तो होना क्या था, मोहम्मद बिन तुगलक ने आक्रमण कर दिया काम्पिल पर और काम्पिल वंश को समाप्त कर दिया और यहाँ से जितने भी जो मिला उसको पकड़ के वो दिल्ली ले आए, बंदी बनाकर सबको दिल्ली ले आए। उसमें हरिहर और बुक्का भी थे, हरिहर और बुक्का उसमें थे। हरिहर और बुक्का जब दिल्ली ले जाए गए, मोहम्मद बिन तुगलक ने उन्हें इस्लाम धर्म कबूल करवा दिया। उन्होंने इस्लाम धर्म आसानी से कबूल भी कर लिया। इस्लाम धर्म कबूल करने के बाद उन्हें छोड़ दिया गया और दक्षिण में फिर से विद्रोह हो गया। आपको याद ही होगा कि मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पर टोटल चौंतीस विद्रोह हुए थे, जिसमें से सत्ताईस विद्रोह तो दक्षिण भारत में हुए थे और सात विद्रोह उत्तर भारत में हुए थे। तो दक्षिण में जब विद्रोह हो गया तो मोहम्मद बिन तुगलक ने इन दोनों भाइयों को दक्षिण की ओर भेज दिया कि दक्षिण में जो विद्रोह है उसे समाप्त करो और अगर हो सके तो साम्राज्य का विस्तार भी कर दो। किसे?
किसे भेजा था? हरिहर और बुक्का को। तो हरिहर और बुक्का जब फ्री हो गए तो वो दक्षिण की ओर गए, उन्होंने हिंदू धर्म कर, कबूल कर लिया। उन्होंने क्या किया? हिंदू धर्म को कबूल कर लिया, वापस से हिंदू धर्म को कबूल कर लिया और विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कर दी। और ये जो क्षेत्र देख रहे हैं आप छोटा सा, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कर दी। तुंगभद्रा नदी के किनारे विजयनगर साम्राज्य की इन्होंने स्थापना कर दी। हाँ, ये भी पूछा जाता है कि हिंदू धर्म जो इन्होंने दोबारा से कबूला था, किस संत के अधीन रहते हुए इन्होंने हिंदू धर्म को स्वीकार किया था, या किस संत से इन्होंने अपने इस्लाम धर्म से छुटकारा पाकर हिंदू धर्म को दोबारा स्वीकार किया था। तो उनका नाम है विद्यारण्य। क्या नाम है उनका? विद्यारण्य। ये संत थे विद्यारण्य। इन्हीं से भिक्षा लेकर इन्होंने हिंदू धर्म को दोबारा से स्वीकार कर लिया और विजयनगर की साम्राज्य, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कर दी। तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 ईस्वी में हुई थी और उस समय दिल्ली में तुगलक वंश चल रहा था और तुगलक वंश का जो सुल्तान था मोहम्मद बिन तुगलक था। बहुत बड़ा प्रश्न है ये, बहुत बड़ा प्रश्न है। और मैंने आपको बताया था 1323 ईस्वी में, 1323 ईस्वी के बाद जो पांड्यों का मदुरई वाला क्षेत्र था ये भी मोहम्मद बिन तुगलक के अधीन आ गया था और वहाँ पे मोहम्मद बिन तुगलक ने जलालुद्दीन एहसान खां को वहाँ का गवर्नर नियुक्त कर दिया। लेकिन 1335 ईस्वी में, 1335 ईस्वी में जलालुद्दीन एहसान खां ने अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया और मदुरई का सुल्तान बन गया। तो यहाँ से मदुरई का सुल्तान वंश शुरू हो जाता है। तो उससे भी संघर्ष होगा होयसेल वंश का। पूरी कहानी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो स्टेप बाय स्टेप आप समझते रहिए। अभी तक आपने क्या जाना? अभी तक आपने बस इतना ही जाना हरिहर और बुक्का कहाँ से आए थे। हरिहर और बुक्का पहले काकतीय वंश के शासक के अधीन काम करते थे, लेकिन 1323 ईस्वी में, कब? 1323 ईस्वी में जब दिल्ली में गयासुद्दीन तुगलक बैठा हुआ था तो उसने अपने बेटे मोहम्मद बिन तुगलक को काकतीय वंश पर हमला करने के लिए भेजा और प्रताप रुद्र की हत्या कर दी और काकतीय वंश को अपने अधीन कर लिया। तो होना क्या था, हरिहर और बुक्का काकतीय वंश से भागकर काम्पिल्य वंश में आ गए। काम्पिल्य जो राजा थे उनके अधीन काम करने लग गए, मंत्री पद पर आ गए। लेकिन काम्पिल जो साम्राज्य था इसका भी दिल्ली के साथ कुछ टकराव होता है, कुछ बात को लेकर, वो मैंने आपको बता दिया। कई इतिहासकार कहते हैं कि एक मुस्लिम शासक को शरण देने के कारण इस पर हमला किया गया काम्पिल पर, और वहाँ से हरिहर और बुक्का के साथ कई लोगों को बंदी बनाकर ले जाया गया। हरिहर और बुक्का को इस्लाम धर्म कबूल करवाया गया। उसके बाद दोबारा से दक्षिण में भेजा गया, लेकिन विद्यारण्य के शिष्य बनकर, उनके भिक्षु बनकर, कहा जाए उनके अधीन रहकर, उनसे शिक्षा पाकर इन्होंने हिंदू धर्म को दोबारा से कबूल कर लिया और अपने आप को दक्षिण में स्वतंत्र स्थापित कर दिया तुंगभद्रा नदी के किनारे। तुंगभद्रा नदी के किनारे विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की। अब इन्हीं के बारे में हमें पढ़ना है। अब हम संगम वंश के बारे में डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हरिहर और बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की, या कहा जाए संगम वंश की स्थापना की। तो हरिहर जो थे इसमें बड़े थे और सबसे पहले शासक यही बनते हैं, हरिहर राय या हरिहर प्रथम। 1336 ईस्वी से लेकर 1356 ईस्वी तक इनका शासन रहता है। हरिहर और बुक्का के पिता का नाम संगम था, इसीलिए इस वंश को संगम वंश कहा जाता है। इसीलिए क्या कहा जाता है, इस वंश को संगम वंश कहा जाता है। ठीक है, इनकी प्रारंभिक राजधानी एनीगुंडी थी। एनीगुंडी ये कर्नाटक में पड़ता है, तुंगभद्रा नदी के किनारे। मैं आपको मैप में दिखाता हूँ, ये तुंगभद्रा नदी है आपकी, जो कि आगे चलकर कृष्णा नदी में मिल जा रही है। तो तुंगभद्रा नदी के उस पार, इस पार, ठीक है, तुंगभद्रा नदी के उत्तर की ओर आपका एनीगुंडी है। यहाँ पर एक किला है, यहीं से हरिहर और बुक्का ने साम्राज्य अपना शुरू किया और धीरे धीरे इन्होंने अपनी राजधानी को विजयनगर स्थापित कर दिया या हम्पी स्थापित कर दिया। ज़्यादा दूरी पर नहीं है, तुंगभद्रा नदी के इस किनारे, दक्षिणी किनारे पर यहाँ पर विजयनगर है। इन्होंने अपनी राजधानी को विजयनगर या हम्पी पर स्थानांतरित कर दिया। अब तेरह सौ तिरालीस ईस्वी में यहाँ पर देखिए विजयनगर साम्राज्य है, बगल में होयसेल साम्राज्य है और मदुरई के सुल्तान हैं जिन्होंने अपने आप को दिल्ली से स्वतंत्र घोषित कर दिया है। है कि नहीं? पूरी स्थिति देख लीजिए आप। और पांड्य बहुत संकुचित हो गए हैं, बहुत छोटे हो गए हैं, यहाँ पर बहुत नाम मात्र के ही हैं, वो भी आगे चलकर समाप्त हो जाएंगे। तो तेरह सौ तिरालीस ईस्वी में होयसेल जो शासक थे वीर बल्लाल तृतीय, वीर बल्लाल तृतीय, इन्होंने मदुरई से, मदुरई के सुल्तान से युद्ध लड़ा। शुरुआत में तो इनकी जीत हो गई थी, लेकिन उस कुछ समय बाद दोबारा से जब युद्ध होता है, वीर बल्लाल तृतीय की हत्या कर दी जाती है। मदुरई के सुल्तान के द्वारा वीर बल्लाल की तृतीय की हत्या कर दी जाती है। इसी का फ़ायदा उठाकर विजयनगर साम्राज्य अर्थात हरिहर और बुक्का ने होयसेल वाला जो क्षेत्र था, लगभग लगभग पूरा क्षेत्र अपने साम्राज्य में मिला लिया। तो साम्राज्य बढ़कर इतना हो गया। ये साम्राज्य देख लीजिए इनका बढ़ गया, क्योंकि होयसेल जो साम्राज्य था इसको भी इन्होंने अपने अधीन मिला लिया।
क्यों? क्योंकि वीर बल्लाल तृतीय मदुरई के सुल्तान से लड़ते हुए मारे गए। ठीक है, इसके बाद तेरह ईस्वी में बहमनी साम्राज्य भी स्थापित हो गया। अभी तक यहाँ पर दिल्ली का अधिकार था, लेकिन अब मैप में देखिए यहाँ पर बहमनी साम्राज्य आ गया। बहमनी एक मुस्लिम साम्राज्य था, इन्होंने भी अपनी स्वतंत्रता को घोषित कर दिया और एक नया वंश शुरू किया, बहमनी साम्राज्य। विजयनगर साम्राज्य को पढ़ने के बाद हम बहमनी साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे। तेरह सौ छप्पन ईस्वी में जब हरिहर प्रथम की मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद इसका भाई जो बुक्का राय था वो गद्दी पर बैठता है। बुक्का राय तेरह सौ छप्पन ईस्वी से लेकर तेरह सौ सतहत्तर ईस्वी तक रहता है। तेरह सौ छप्पन ईस्वी से लेकर तेरह सौ सतहत्तर ईस्वी तक शासक रहता है। ये जितने भी सुल्त जितने भी शासक आए थे ये मैंने लिख दिए यहाँ पर, ठीक है। संगम वंश में जितने भी शासक थे वो सब मैंने बता दिए हैं। और बुक्का प्रथम ने वेद मार्ग प्रतिष्ठान की उपाधि ली थी। बुक्का प्रथम की उपाधि क्या थी? वेद मार्ग प्रतिष्ठान की। कई अभिलेखों में तो बुक्का को पूर्वी, पश्चिमी और दक्षिणी सागरों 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 का स्वामी भी कहा गया है। ऐसा इसलिए क्योंकि बुक्का प्रथम के टाइम पीरियड तक जो विजयनगर साम्राज्य बहुत बड़ा हो चुका था, ये बहुत बड़ा साम्राज्य हो गया था, इतना बड़ा साम्राज्य हो गया था कि इस साम्राज्य के पूरब में भी सागर है, दक्षिण में भी सागर है और इसके सॉरी इसके पश्चिम में भी सागर है और दक्षिण में भी एक महासागर है। तो इसलिए कहा जा रहा है कई अभिलेखों में कि पूर्वी सागर, पश्चिमी और दक्षिणी सागर का स्वामी बुक्का प्रथम है। ठीक है, इसके अलावा तेरह सौ सतासठ ईस्वी में, कब? तेरह सौ सतासठ ईस्वी में बुक्का प्रथम ने और बहमनी शासक मोहम्मद शाह प्रथम के बीच में मुदगल के किले पर युद्ध हुआ था। इस किले पर जब ये युद्ध हुआ था तो पहली बार बारूद का प्रयोग किया गया। तेरह सौ सतासठ ईस्वी में बुक्का प्रथम, जो कि विजयनगर साम्राज्य के शासक है, और उस समय बहमनी शासक मोहम्मद शाह प्रथम, इनके बीच में एक युद्ध हुआ था जिसे मुदगल के किले का युद्ध कहा जाता है। मुदगल के किले का युद्ध हुआ था और इस युद्ध में कहा जाता है कि कोई परिणाम नहीं निकला था, किसी की हार और विजय नहीं हुई थी। और इस युद्ध में पहली बार बारूद का प्रयोग किया गया, पहली बार बारूद का प्रयोग इसी युद्ध में किया गया। और पहली बार जब तोपों का प्रयोग होगा बड़े पैमाने पर, वो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच का जो युद्ध था वो। बुक्का प्रथम का एक पुत्र था कुमार कंपन। क्या नाम था? कुमार कंपन। बहुत ही महान एक तरीके से शासक था।
इसी ने मदुरै को जीता था, मदुरै विजय को इसी ने अंजाम दिया था। बुक्का प्रथम ने अपने बेटे कंपन, कुमार कंपन को भेजा था मदुरई जीतने के लिए। जहाँ पर मदुरई सुल्तान हुआ करते थे उनसे मदुरई को छीन लिया गया और विजयनगर साम्राज्य में मिला दिया गया। तभी तो इतना बड़ा साम्राज्य हुआ है। पहले साम्राज्य देख लीजिए कैसा था, अभी कैसा हो गया है, ठीक है, इसी कारण से। तो मदुरई विजय का श्रेय किसको जाता है? बुक्का प्रथम के बेटे कुमार कंपन। और मदुरई विजय की जो सारी कहानी है हमें कहाँ से मालूम पड़ती है? एक पुस्तक है मदुरई विजयम, विजयम। कौन सी पुस्तक है? मदुरई विजयम। ये पुस्तक लिखने का जो श्रेय है ना गंगा देवी को जाता है, और गंगा देवी कंपन की वाइफ थी, कुमार कंपन की वाइफ थी। ये पुस्तक है मदुरई विजयम, इसकी रचना गंगा देवी के द्वारा हुई है और गंगा देवी कुमार कंपन की पत्नी थी। गंगा देवी जो थी वो कुमार कंपन की पत्नी थी। इसके अलावा बुक्का प्रथम के बारे में आपको ये भी चीज़ याद रखनी है कि चीन के अंदर, चीन में अपना दूत मंडल भेजने वाला जो शासक था वो बुक्का प्रथम था। इसने चीन में अपना दूत भेजा था। किसने? बुक्का प्रथम ने। इसके बाद आता है हरिहर द्वितीय, हरिहर राय द्वितीय। इसका जो शासनकाल है 1377 ईस्वी से लेकर 1404 ईस्वी तक रहता है। इसका जो शासनकाल है वो 1377 ईस्वी से 1404 ईस्वी तक रहता है। और हरिहर द्वितीय ये पहला शासक हुआ, विजयनगर साम्राज्य का ये पहला शासक हुआ जिसने महाराजा धीराज और राज परमेश्वर की उपाधि ग्रहण की थी। महाराजा धीराज और राज परमेश्वर की उपाधि ग्रहण करने वाला पहला शासक विजयनगर साम्राज्य का हरिहर द्वितीय था। कौन था? हरिहर द्वितीय था। ये शिव भगवान को मानता था, शिव का उपासक था ये, या कहा जाए विरूपाक्ष का उपासक था, शिव का ही रूप है। और बहमनी साम्राज्य से इसने गोवा और बेलगांव को छीन लिया था। गोवा और बेलगांव को छीनने वाला जो शासक था वो हरिहर द्वितीय था, हरिहर द्वितीय था। और वेदों पर टीका लिखने वाले जो सायण हैं, जिन्हें पूरा नाम सायणाचार्य कहा जाता है, शॉर्ट में इन्हें सायण कहा जाता है, और सायण ये हरिहर द्वितीय के ही मुख्यमंत्री थे। इसके बाद हरिहर राय द्वितीय के तीन पुत्र थे, विरूपाक्ष राय, बुक्का राय द्वितीय और देवराय प्रथम। इनके बीच में सत्ता को लेकर युद्ध हुआ और संघर्ष हुआ। सबसे पहले तो विरूपाक्ष बैठे कुछ महीनों के लिए और कुछ टाइम के लिए उनके भाई बुक्का राय द्वितीय बैठे, लेकिन लास्ट में जो विक्ट्री हुई वो देवराय प्रथम की हुई। 1406 ईस्वी से लेकर 1422 ईस्वी तक इनका शासन रहता है। ठीक है, इनके पिता का नाम हरिहर द्वितीय है, आपको मालूम ही चल गया है।
देवराय प्रथम के बारे में सबसे महत्वपूर्ण जानकारी ये है कि इटली यात्री निकोलो डी कॉन्टी, कौन? निकोलो डी कॉन्टी 1420 ईस्वी में विजयनगर आया था। निकोलो डी कॉन्टी ये 1420 ईस्वी में विजयनगर आया था। ये इटली का यात्री था। ये कौन था? इटली का यात्री था। और इसके अलावा सिंचाई व्यवस्था को अच्छा करने के लिए तुंगभद्रा नदी पर नहर और बांध का निर्माण करवाने वाला शासक देवराय प्रथम था। देवराय प्रथम ने पहली बार पूरे विजयनगर साम्राज्य में पहला ये ऐसा शासक हुआ था जिसने अपनी सेना में हजार मुसलमानों को रखा था। हजार सैनिक ऐसे थे जो मुस्लिम थे, तो हजार सैनिकों जो मुस्लिम थे उनकी भर्ती करने वाला पहला शासक देवराय प्रथम था। इसके बाद बहुत सारे शासकों ने ऐसा किया। इसके दरबार में एक बहुत प्रसिद्ध कवि हैं श्रीनाथ, बहुत प्रसिद्ध कवि हैं श्रीनाथ। ये तेलुगु भाषा के बहुत प्रसिद्ध कवि हैं श्रीनाथ। ये देवराय प्रथम के दरबार में रहते थे। और इस कवि श्रीनाथ जो कवि थे, इनकी एक रचना है बहुत प्रसिद्ध है, हरविलास। हरविलास किसके द्वारा लिखी गई है? तेलुगु भाषा के प्रसिद्ध कवि श्रीनाथ के द्वारा लिखी गई है, याद रखेंगे। और बहुत ही इम्पोर्टेंट मैं चीज़ आपको बता रहा हूँ, ये हमें जानकारी दी है फरिश्ता ने। फरिश्ता जो हिस्टोरियन है, उन्होंने ये कहा है कि देवराय प्रथम और बहमनी शासक फिरोज शाह के बीच में युद्ध हुआ था। इस युद्ध को सोनार की बेटी का युद्ध कहा जाता है। एक सोनार की बेटी थी, रायचूर दोआब वाला जो क्षेत्र है वहीं पर एक सोनार की बेटी रहती थी। तो उसका हाथ मांगने के लिए देवराय प्रथम गए थे, बहुत सुंदर थी, लेकिन सोनार की बेटी ने मना कर दिया था। सोनार की बेटी ने मना कर दिया था। इसी कारण से गुस्से में आकर देवराय प्रथम ने उस क्षेत्र पर हमला कर दिया और बहुत सारा नुकसान किया था। जब ये जानकारी बहमनी शासक फिरोज शाह को मिलती है तो वो देवराय पर आक्रमण करते हैं। देवराय पर आक्रमण करते हैं, उसके बाद संधि होती है। देवराय प्रथम और फिरोज शाह के बीच में संधि होती है। तो इस संधि के तहत बहुत सारी जो जगह थी वो फिरोज शाह को देनी पड़ी थी। इसके अलावा देवराय प्रथम को अपनी पुत्री का विवाह फिरोज शाह से करना पड़ा था। अपनी पुत्री का विवाह फिरोज शाह से करना पड़ा था, याद रखिए। तो देवराय प्रथम की पुत्री का विवाह फिरोज शाह से हुआ था, बहमनी शासक फिरोज शाह से हुआ था, याद रखिए। क्यों हुआ था? सोनार की बेटी के युद्ध के कारण, उसके तहत जो संधि हुई थी इसी कारण से। उसके बाद देवराय द्वितीय आते हैं। उसके बाद कौन आते हैं? देवराय द्वितीय। 1424 ईस्वी से 1446 ईस्वी तक इनका टाइम पीरियड मुख्य तौर पर रहता है, क्योंकि 1422 से 24 के बीच में संघर्ष का टाइम पीरियड रहता है। रामचंद्र राय, उसके बाद वीर विजय बुक्का राय के बीच में। उसके बाद आते हैं देवराय द्वितीय। देवराय द्वितीय के बारे में सबसे महत्वपूर्ण जानकारी तो ये है कि जितने भी शासक हैं ये आपके संगम वंश में सबसे महान शासक आपसे इनमें से पूछा जाएगा तो आप बेहिचक देवराय द्वितीय का नाम ले लीजिए। संगम वंश के सबसे महान शासक हैं देवराय द्वितीय। इनकी उपाधियों को आप याद रखिए, परीक्षा में बहुत बार पूछा गया है। गज बेटकर, गज बेटकर, गज मतलब हाथी, हाथियों को मारने वाला, हाथियों का सर्वनाश करने वाला गज बेटकर। इमाडी देवराय की उपाधि देवराय द्वितीय की थी और प्रौढ़ देवराय की उपाधि भी देवराय द्वितीय ने ही ली थी, याद रखेंगे। आम जनता जो थी वो इंद्र का अवतार मानती थी देवराय द्वितीय को। आम जनता देवराय द्वितीय को इंद्र का अवतार मानती थी। और देवराय द्वितीय के दरबार में फारसी यात्री अब्दुल रज्जाक आए थे। अब्दुल रज्जाक जो कि एक फारसी यात्री हैं, वो देवराय द्वितीय के ही दरबार में आए थे। और इन्हें भेजा किसने था? ईरान के जो शासक थे ना, उन्होंने इस अब्दुल रज्जाक को भेजा था। तो ईरान के शासक का नाम मिर्जा शाहरुख था। उन्होंने ही अब्दुल रज्जाक को अपना दूत बनाकर, अपना एम्बेसडर बनाकर देवराय द्वितीय के दरबार में भेजा था, याद रखेंगे। और देवराय द्वितीय के दरबार में एक बार युद्ध हुआ था, कोई लड़ाई झगड़े वाला युद्ध नहीं, शास्त्रीय युद्ध हुआ था एक तरीके से, मतलब शास्त्रीय मुकाबला हुआ था दो कवियों के बीच में। वो कवि श्रीनाथ जो आपने आपको बताया था अभी, उसके बाद कवि दिनदिमा। ये दिनदिमा तो देवराय द्वितीय के दरबारी कवि थे। तो श्रीनाथ और दिनदिमा के बीच में शास्त्रीय मुकाबला हुआ था और इस शास्त्रीय मुकाबले में श्रीनाथ की जीत हो जाती है। ऐसी कविताएं, मतलब एक कविता ये पढ़ते हैं, एक कविता वो पढ़ते हैं, तो इस तरीके से मुकाबला हुआ था। तो लास्ट में श्रीनाथ की ही जीत हो जाती है। इसी कारण से देवराय द्वितीय ने इस कवि श्रीनाथ को सार्वभौम की उपाधि दी थी। कौन सी उपाधि दी थी? सार्वभौम की उपाधि दी थी। इसके अलावा जब कवि श्रीनाथ जीते थे तो इनके ऊपर सोने के सिक्कों की पूरी बारिश कर दी गई थी देवराय द्वितीय के द्वारा। और देवराय द्वितीय ने भी अपने सेना के अंदर 2000 तुर्की जो धनुर्धर थे, धनुषधारी थे, बहुत तीव्रता से जो धनुष चलाते थे, वो 2000 तुर्कियों को अपनी सेना में भर्ती किया था। ठीक है, याद रखेंगे। इसके अलावा देवराय द्वितीय का जब टाइम पीरियड चल रहा था, उसी दौरान गजपति वंश, गजपति वंश की स्थापना होती है। उड़ीसा के अंदर गजपति वंश की स्थापना होती है और ये स्थापना 1434 ईस्वी में होती है। और इस वंश के जो संस्थापक थे कपिलेंद्र देव थे। ये मैप में आप देख लीजिए, ये है गजपति साम्राज्य, गजपति, गजपति वंश उड़ीसा में है। धीरे धीरे इसका साम्राज्य बढ़ता जाएगा और विजयनगर को भी ये जीत जाएंगे। थोड़ा सा साम्राज्य विजयनगर का जो ये वाला जो भाग है ना, ये भी ये जीत जाएंगे आगे चलकर।
इसके बाद मल्लिकार्जुन 1446 ईस्वी से लेकर चौदह ईस्वी तक इनका टाइम पीरियड था और देवराय द्वितीय के ये बड़े पुत्र थे। मल्लिकार्जुन, विरूपाक्ष राय द्वितीय और ये जो आपके प्रौढ़राय हैं, ये सभी दुर्बल शासक थे एक तरीके से। तो मल्लिकार्जुन का टाइम पीरियड 1446 से चौदह ईस्वी तक रहता है। इनके शासनकाल में चीनी यात्री माहुआन, कौन? माहुआन आया था, लेकिन वो समुद्री रास्ते से आया था। समुद्री रास्ते से वो विजयनगर आया था, याद रखेंगे। इसके बाद विरूपाक्ष आते हैं 1465 से 1485 तक इनका टाइम पीरियड रहता है। ये कौन थे? मल्लिकार्जुन के भतीजे थे। मल्लिकार्जुन के भतीजे थे, अर्थात विरूपाक्ष जो थे वो मल्लिकार्जुन के भतीजे थे। मल्लिकार्जुन विरूपाक्ष के चाचा हैं, समझ पा रहे हैं आप। बहमनी शासक मोहम्मद शाह तृतीय उस समय बहमनी साम्राज्य के शासक थे। मोहम्मद शाह तृतीय ने अपने वजीर मोहम्मद महमूद खां महमूद खां के नेतृत्व में विजयनगर में आक्रमण किया था और कोंकण तट पर अपना अधिकार कर लिया था। यहाँ पर कोंकण तट पर अपना अधिकार कर लिया था। मैप में आप देखिए तो ये जो विजयनगर साम्राज्य जो था वो कम हो गया था। गोवा, चोल और दाबुल वाला जो क्षेत्र है कोंकण तट पर, ये सभी किसके अधीन आ गए? बहमनी साम्राज्य के अधीन आ गए। इसके अलावा जो रायचूर दोआब वाला क्षेत्र था वो भी छीन लिया गया विरूपाक्ष से। अब ये किसके अधीन आ गया? दोआब वाला जो क्षेत्र है बहमनी साम्राज्य के अधीन आ गया। इसके अलावा गजपति जो शासक थे पुरुषोत्तम देव, पुरुषोत्तम देव ने भी अपना साम्राज्य बढ़ाया और विजयनगर साम्राज्य को दबा दिया। यहाँ पर विजयनगर साम्राज्य की जो उत्तरी सीमा है पूर्व की दिशा में, उस पर भी अपना अधिकार कर लिया था। जो तिरुवंत मलय जो जगह है ये कहाँ पे पड़ती है? तमिलनाडु में। तो यहाँ तक अपना साम्राज्य फैला लिया था पुरुषोत्तम ने। पुरुषोत्तम उस समय गजपति वंश के शासक थे। पुरुषोत्तम देव का टाइम पीरियड चौदह सौ सतासठ ईस्वी से चौदह सौ संतानवे ईस्वी तक था। इसके बाद आखिरी शासक आते हैं प्रौढ़देव। प्रौढ़देव आते हैं और प्रौढ़देव अपने ही पिता विरूपाक्ष की हत्या कर देते हैं, क्योंकि विरूपाक्ष के टाइम पीरियड पर जो विजयनगर साम्राज्य था वो कम होता जा रहा था। तो एक तरीके से हाहाकार मच गया था कि असंतोष फैल गया था कि मतलब पूरा विजयनगर साम्राज्य को बहमनी भी लूटता जा रहा है और गजपति जो वंश है वो भी लूटता जा रहा है। तो इसी का फ़ायदा उठाकर प्रौढ़देव ने अपने पिता की हत्या कर दी और उसके बाद खुद गद्दी पर बैठ गया। लेकिन कुछ ही टाइम समय के बाद, कुछ टाइम पीरियड के बाद इसी का कमांडर जिसका नाम था सालू नरसिंह, वो इसे साम्राज्य से छीन लेता है और एक नए वंश की शुरुआत करता है, सालू वंश। इसके बाद एक नया वंश शुरू होता है, सालू वंश। ठीक है, तो ये था पूरी कहानी विजयनगर साम्राज्य की। बहुत सिंपल चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, सिंपल करके, जो आपकी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट है। तो दोबारा से दो तीन बार वीडियो देखेंगे, आपको सभी क्लियर हो जाएंगे। इसके जो class notes हैं वो मैंने अवेलेबल करवा दिए हैं SHRI education ऐप पर। SHRI education ऐप डाउनलोड कर लीजिए, वहीं पे मिल जाएंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है। हम आपसे मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।